इस फ्रेम में चार चित्र हैं। पहले चित्र में बच्चे असेंबली हॉल में बैठे हैं और प्रार्थना सभा कक्ष में कुछ शिक्षक मंच पर हैं। मंच के एक ओर रैंप बना हुआ है तथा दूसरी ओर सीढ़ियाँ हैं। बच्चे आपस में बातें कर रहे हैं। एक बच्चा रैंप को देखकर,
वाह, यह किसी प्रकार की स्लाइड यानी कि झूला है।
दूसरा बच्चा, तीसरा बच्चा। दूसरे चित्र में मंच से एक टीचर बच्चों को संबोधित कर रही है।
बच्चों, गर्मियों की छुट्टियों के बाद स्कूल के आज पहले दिन आपने स्कूल में शायद कुछ नई चीज़ें देखी होंगी। जैसे यह रैंप।
और वह रैंप की ओर इशारा करके कहती है।
रैंप से बहुत से लोगों को सुविधा मिलती है। जैसे कि वह लोग जिन्हें किसी भी वजह से सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में परेशानी होती है या फिर भारी सामान लाना ले जाना होता है।
तीसरे चित्र में रोहन को बोलने की इजाज़त लेने के लिए हाथ खड़ा करते हुए दिखाया गया है और प्रिया उसके पीछे बैसाखी के सहारे खड़ी है। रोहन बोलता है,
मैडम, यह सुगम्यता के लिए आवश्यक है।
प्रिया कहती है।
स्मार्ट बॉय रोहन।
चौथे चित्र में रोहन और प्रिया सभागार के बाहर खड़े हैं। पीछे की ओर सीढ़ियाँ बनी हैं और सीढ़ियों के साथ रैंप भी बना है। उन दोनों के साथ मालती दीदी भी खड़ी हैं। मालती दीदी कहती हैं।
प्रिया, आओ नई लिफ्ट का उपयोग करें। यह आपको आसानी से पहली मंजिल पर आपकी कक्षा में ले जाएगी।
प्रिया उत्तर देती है।
देखो, अब स्कूल में सभी सीढ़ियों के पास रैंप है। मैं स्वयं हैंडरेल्स को पकड़कर चल सकती हूँ।
धन्यवाद दीदी।